mp kisan app के बारे में आप में से कई किसान भाइयों ने सुना होगा। एक ऐसी मोबाइल एप्लीकेशन जो मध्य प्रदेश के किसानों को घर बैठे कई तरह की सुविधाएं दे रही है। वीडियो mp kisan app को लेकर बहुत खास होने वाला है, बिना स्किप किए अंत तक जरूर देखें। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। अगर आप भी इस ऐप का इस्तेमाल कर रहे हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। एक ऐसी मोबाइल एप्लीकेशन जिसके माध्यम से किसान भाई घर बैठे गेहूं का पंजीयन कर सकता है, खसरा खतौनी नक्शा ले सकता है, आधार लिंक कर सकता है, girdawari की जानकारी ले सकता है, वहीं जमीन का दावा आपत्ति भी कर सकता है। पीएम किसान की जानकारी प्राप्त करना हो, चाहे मृदा उर्वरक का लाभ लेना हो, चाहे भूमि का सीमांकन करना हो, मध्य प्रदेश की कृषि योजनाओं की जानकारी भी इसके साथ ले सकता है। साथ ही साथ आप मंडी बाजार भाव, फसलों का जो भाव है वो आप प्राप्त कर सकते हैं। मौसम की जो जानकारी वो भी घर बैठे आप प्राप्त कर सकते हैं और कई तरह की जो सुविधाएं आपको इस मोबाइल एप्लीकेशन में देखने को मिलती है। आज हम आपको इसी मोबाइल, जैसे आप गूगल पर जाते हैं, आप जैसे ही स्क्रीन पर लिखते हैं सर्च बार में mp kisan app, तब आपको इस ऐप का इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है। अगर आपके मोबाइल में पहले से ये ऐप डाउनलोड है तो आपको ओपन का ऑप्शन आएगा। उसके बाद अगर हम बात करें तो ये ऐप जैसे ही खुलता है इसका लोगो मध्य प्रदेश किसान लिखा हुआ आता है और इसमें जो चीज़ें मैंने आपको बताई वो सभी तरह की अलग-अलग फोल्डर में आपको दिख रही है। आप घर बैठे पंजीयन भी कर सकते हैं, पीएम किसान का लाभ भी ले सकते हैं, खसरा खतौनी, आधार लिंकिंग, सीमांकन, मृदा उर्वरक, कृषि योजनाएं, मंडी भाव, मौसम से संबंधित सभी तरह की जो जानकारी है आपको घर बैठे मिल जाएगी। अगर आप मध्य प्रदेश से किसान हैं तो ये ऐप आपके मोबाइल में सौ प्रतिशत होना चाहिए। तो किस तरीके से आप जैसे इसका फोल्डर खोलते हैं, इसमें आपको जिला, तहसील और उस हिसाब से आपकी जो जानकारी खसरा वो चुने और जमा करें। उस हिसाब से आपका अगर ये पूरी जानकारी आपका एक जो प्रोफाइल है वो कंप्लीट हो जाता है, उसके बाद आपको इसके सारे फ़ायदे देखने को मिलते हैं। अलग-अलग फोल्डर पे आप जब क्लिक करते हैं तो आपको जैसे e uparjan के बारे में हम बताएं तो यहाँ पर आपको ऑप्शन में दिख रहा है ये पंजीयन जो किसे बोलते हैं, आप जिस तहसील के, जिस ज़िले के हल्का चुनना है आपको, और उसके बाद आपका जो क्षेत्र है उसे चुनने के बाद गांव का नाम आ जाता है और उसमें आपको ये अपनी जानकारी जमा कर देनी होती है। तो अभी क्या है कि मैंने इसमें कुछ भी नहीं चुना है, मैं सिर्फ को आपको एक डेमो के रूप में बता रहा हूँ, तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया होगा। उसके बाद अगर हम बात करें अगले फोल्डर की तो उसमें आपको दिख रहा होगा जो जानकारी आपको सामने दिख रही होगी पीएम किसान की, तो आप समग्र और आधार से भी उसकी जानकारी देख सकते हैं। आपको इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलेगा पीएम किसान की, तो वहाँ आपको पता चल जाएगा कि आपकी कितनी किस्त मिल चुकी है, कितनी ड्यू है, कैसा क्या होना है, सारी जानकारी आपको देखने को मिली। अगला फोल्डर की अगर हम बात करें तो उसमें girdawari की जो जानकारी है वो भी आपको सेम उसी तरह से देखने को मिलेगी। आपको जिला चुनना है, फिर तहसील, फिर हल्का और फिर उसके बाद गाँव चुनना है। इस तरीके से आपकी girdawari की जानकारी देखने को मिलती है। उसके बाद अगले फोल्डर की अगर हम बात करें तो उसमें आपको दावा आपत्ति, यानी कि कोई ज़मीन खरीदी बिक्री या फिर जो नाम ट्रांसफ़र होता है, नामांतरण होता है, उसमें आपको दावा आपत्ति का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो इतना आपको यहाँ तक क्लियर हो गया होगा कि कितनी बढ़िया एप्लीकेशन है। अगर अभी तक आपके मोबाइल में ये ऐप नहीं है तो आप तुरंत प्ले स्टोर पर जाकर इसे डाउनलोड कर लें। मेरे हिसाब से बहुत से किसान भाइयों के मोबाइल में ये एप्लीकेशन होगी, लेकिन कुछ किसान ऐसे हैं जिनको इसके बारे में जानकारी नहीं है। जिन्होंने वीडियो को यहाँ तक देखा उन्हें पूरा समझ में आ गया होगा। तो आप देख सकते हैं कि इसमें किस तरीके से कितने बढ़िया बढ़िया फीचर किसानों के लिए घर बैठे प्राप्त, मतलब घर बैठे आप उस सुविधा का लाभ ले सकते हैं। आप देखेंगे तो मंडी के भाव भी आपको अलग अलग फसलों के देखने को मिलेंगे, तहसील के हिसाब से, जिले के हिसाब से सारी मंडियों के जो भाव है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे कि मंडी में आपकी फसल का क्या भाव चल रहा है। तो आपको यहाँ तक पूरा क्लियर हो गया होगा। ये ऐप आपको सारे फ़ायदे दे रही है। अगर आप मध्य प्रदेश से किसान हैं तो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद ऐप है, यानी कि मध्य प्रदेश से जुड़ी सारी जानकारी इसमें किसानों की देखने को मिल रही है। और आगे अभी और अपडेट आने वाले हैं, इसमें और कुछ फीचर जुड़ने वाले हैं जिसको लेकर मैं अगला वीडियो और बनाऊंगा। यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर हो गई होगी कि किस तरीके से आप घर बैठे फसलों का भाव भी देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपकी प्रोफाइल रजिस्टर्ड कर सकते हैं। आप यहाँ पे किसान कॉल सेंटर पर भी कॉल कर सकते हैं, उसका ऑप्शन भी आगे दिया हुआ है। और जो भी अपडेट आता है मध्य प्रदेश किसान को लेकर वो इस ऐप में ज़रूर मिलता है। यानी कि पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा लॉन्च की गई ये एप्लीकेशन है, तो आपको तुरंत इसे डाउनलोड कर लेना है। तो उम्मीद है किसान भाइयों यहाँ तक जो भी बातें आपको बताई वो सब कुछ समझ में आ गई होगी और आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें और इस वीडियो के बारे में अपनी जो प्रतिक्रिया, अपनी राय है वो ज़रूर दें और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।